हेलो दोस्तों, मैं Divya, divya ki duniya में आपका स्वागत है। Welcome back to the channel. I hope सब अच्छे होंगे, हम लोग भी ठीक हैं। और ये देखिए, जैसे कि आप देख पा रहे हो, वहाँ पे लिखा हुआ था ना, शीतला धाम, सी शक्ति शीतला धाम मंदिर। तो ये शक्ति शीतला धाम मंदिर है जिनके आज मैं दर्शन कराने जा रही हूँ। ये ganj basoda में स्थित है, ganj basoda बना हुआ है। तो मैं, मेरा मायका है ganj basoda में, तो हम आ, आए थे, तो यहाँ पे दर्शन करने आए हैं। तो मैं दिखा, मैंने सोचा मैं आप लोगों को भी दर्शन करा, कराती हूँ, तो आप लोग भी कर लीजिए दर्शन। तो ये शीतला माता का मंदिर है, आप देख पा रहे हैं। मैं अभी थोड़े टाइम में आपको पास से भी जूम करके भी दिखवा, दिखाऊंगी। तो ये देखिए, इधर इस साइड से जाते सारी देवियाँ हैं, मतलब बहुत जितनी भी देवियाँ हैं सारी ही हैं यहाँ पर। ये यहाँ पे मैं पैर पड़ लेती हूँ और फूल वगैरह चढ़ा देती हूँ और आगे एक एक करके सारे देवियों का आशीर्वाद ले लेती हूँ। यहाँ पे एक ये देवी हैं, इनका भी ले लेती हूँ और मैं बताती भी चलती हूँ। ये देखिए, ये वाली है ना, ये माँ सरस्वती हैं, जिनको वीणा वादनी भी कहा जाता है। तो मैं इनका भी आशीर्वाद ले लेती हूँ। और इधर पे भी हैं देवी जी, मतलब ऐसे ही अलग से छोटे-छोटे मंदिर बने हुए हैं चारों ओर, और बीच में माँ शीतला माता मन, शीतला माता जी का बना हुआ है स्थल। तो वहाँ पे शीतला माता जी विराजमान हैं बीच में, और यहाँ पे चारों ओर सारी देवियाँ हैं, उनकी बहनें बोल सकते हैं। ये देखिए, ये विष्णु भगवान हैं, जो ये दिख रहे हैं ना, ये विष्णु भगवान हैं। माँ लक्ष्मी जी उनके साथ में हैं, तो वो तो रहती ही हैं। तो शेषनाग पर विराजमान है विष्णु भगवान, ये देखिए। और ये देखिए, ये माँ चंद्रघंटा है, मतलब सारे मंदिर के ऊपर ऐसा माताओं का नाम भी लिखा हुआ है। और ये शीतला माता की मतलब जो तस्वीर है वो पीछे की साइड से है, तो पीछे की साइड का था, तो वहाँ से भी आशीर्वाद ले रही थी मैं। ये देखिए, ये पीछे की साइड का था shitla mata mandir की, तो यहाँ पे मैं आशीर्वाद ले लेती हूँ। और आगे ये देखिए भोलेनाथ जी का भी है, भोलेनाथ जी की पूरी फैमिली, पूरा परिवार है। भोलेनाथ जी हैं, पार्वती जी हैं, कार्तिकेय जी हैं, गणेश जी हैं, नंदी जी भी हैं वहाँ पर। तो मैं फूल चढ़ा देती हूँ, आशीर्वाद ले लेती हूँ। और यहाँ पर भी ये देखिए माँ स्कंद माता है, ये स्कंद माता जी हैं। और यहाँ पर माँ कात्यायनी हैं। और यहाँ पर ये देखिए माँ कालरात्रि है।
और आगे करके माँ महागौरी जी हैं और ऐसे ही करके सारी माताएँ यहाँ पर विराजमान हैं। और ये माँ सिद्धिदात्री हैं। ये देखिए माँ काली जी हैं, काली माँ जी हैं। तो यहाँ पे मतलब सारी ही हैं। और ये माँ महिषापुरम जी हैं। और यहाँ पे मतलब ऐसे घूमते हुए मंदिर का एंड हो जाता है। और यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, ये हैं शीतला माता जी, पांच शेर हैं, पांच शेर के रथ पर बैठी हुई है। मैं देखिए आपको जूम करके दिखाती हूँ। ये है माँ Shitla mata mandir. मतलब उतना उतना अच्छा कैमरे में मैं कैप्चर नहीं कर पाई हूँ जितना सुंदर मंदिर है, जितना भव्य मंदिर है। मतलब पूरा कांच कांच से, सितारों से जड़ा हुआ है। बहुत ही सुंदर मंदिर है। मतलब आके इतनी शांति मिलती है, इतना सुंदर लगता है। देखिए इतनी सुंदर नक्काशी है इस मंदिर की, बहुत ही अच्छा मंदिर है। बहुत बहुत टाइम पहले का बना हुआ है और अभी भी कुछ मतलब कुछ ना कुछ बन बन रहा है, थोड़ा बहुत काम चलता ही रहता है। ये देखिए कितना सुंदर जड़ा हुआ है पूरा मंदिर। मैं आपको दिखाती हूँ, सामने से भोलेनाथ जी दिख रहे हैं इस साइड से। और ये सारे मंदिर दिखाती हूँ मैं थोड़े थोड़े और एक बार और आपको। ये देखिए काफ़ी बड़ी जगह में बना हुआ है मंदिर। इस साइड लेडीज़ बैठती हैं और मैं अब आपको बाद में दिखाऊंगी, उस साइड जेंट्स लोग भी बैठते हैं। और यहाँ पे छोटे छोटे मंदिर भी बने हुए थे। तो ये देखिए इस साइड भी है और उस साइड भी ऐसा ही सेम बना हुआ था। तो और अब मैं एक बार और दिखा देती हूँ आपको कि कैसा दिखता है न, पूरा मंदिर का नज़ारा। ये देखिए यहाँ पे लिखा है श्री शीतला शक्ति धाम। तो ये शीतला माता जी का मंदिर है। इस देखिए कुछ ऐसा भी हुआ था। और यहाँ पर देखिए ये प्रसाद चढ़ा रहे थे, तो ये प्रसाद चढ़ाते हैं, मतलब वहाँ पे प्रसाद चढ़वा दिया है। और अगरबत्ती मतलब पंडित जी बैठे रहते हैं उनको दे देते हैं, तो वो थाली वगैरह तो वो कर देते हैं। और यहाँ पर ये नारियल फोड़ देते हैं, नारियल फोड़ के रख देंगे यहाँ पर। और ये और मैं दिखाती हूँ आपको चारों ओर। ये देखिए ऊपर भी, इससे ऊपर जाने का भी है और ये बाहर का व्यू है। और ये देखिए इस साइड जेंट्स लोग बैठते हैं, मतलब काफ़ी अच्छी व्यवस्था है मंदिर में, काफ़ी शांति, काफ़ी अच्छा। यहाँ पे हवन कुंड होते हैं, जो नए दूल्हा दुल्हन वगैरह आते हैं, मतलब और भी जो भी हवन कुंड करवाते हैं यहाँ पे करवाते हैं अधिकतर। तो ऐसा सामने से ऐसा दिखता है, एक बार और देख लीजिए आप। और ये मंदिर के ऊपर यहाँ जाते हैं ना, ये देखिए ऊपर भी जाने के लिए है, ऊपर ऊपर श्री काल भैरव महाराज जी का मंदिर बना हुआ है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जहाँ देवियाँ होती हैं वहाँ भैरव महाराज तो होते ही हैं। और मैं दिखाती हूँ यहाँ से ऐसे ऊपर सीधे जाते हैं और वहाँ पे वो दिख रहा है ना, वो मंदिर है और इस नीचे की साइड शादी हॉल है। तो यहाँ पे शादियाँ होती है। देखिए जैसे कि आप देख सकते हैं टेंट लगा हुआ है। मैंने थोड़ा सा कैप्चर कर लिया था, थोड़ी क्लिप ले ली थी मैंने। ये देखिए यहाँ पे शादी हो रही है और यहाँ पे बफर के लिए खाना बन रहा है। तो टेंट वेंट लगा हुआ है और डेकोरेशन हो गई है और कुछ यहाँ पे चल रही है बारात आने की प्रिपरेशन। ये देखिए यहाँ खाना बन रहा है, अभी लोग खाना बना रहे हैं। तो ये <clears throat> दिखाते हुए और हम आगे बढ़ जाते हैं। जो भैरव महाराज जी का मंदिर है ना, ये थोड़ा और चल चलेंगे तो भैरव महाराज जी का मंदिर है। ये देखिए आ गए हम मंदिर के अंदर और बस आशीर्वाद ले लेते हैं, आप लोग भी ले लीजिए। ये है, मैं दिखाती हूँ आपको सामने से भैरव महाराज जी के दर्शन करवाती हूँ। ये हैं भैरव महाराज जी, कालिया भैरव महाराज जी हैं ये। तो यहाँ पे दर्शन कर लेते हैं हम, पहले ये कर लेते हैं, मैं भी कर लेती हूँ, दोनों ही कर लेते हैं दर्शन और फूल प्रसाद वगैरह चढ़ा देते हैं। अब यहाँ पे इन्होंने मतलब मुझे दे दिए हैं फूल वगैरह कि तुम चढ़ा दो, प्रसाद चढ़ा दो, और फिर मतलब मैं भी चढ़ा देती हूँ फूल प्रसाद और आशीर्वाद ले लेती हूँ। तो बस मैंने भी ले लिया है आशीर्वाद और अब चलते हैं आगे, क्योंकि काफ़ी लेट भी हो गया था। हम लोग रात में ही आए थे, ये नाइट रात में आरती के बाद। पहले हम मतलब आरती से पहले काफ़ी टाइम हो गया था, हम अनवी को लेके नहीं आए थे ना, तो थोड़ा लग रहा था कि जल्दी जल्दी कर ले, नहीं और थोड़ा और बैठते, काफ़ी शांति मिल रही थी। तो हम अनवी को घर ही छोड़ आए थे, क्योंकि हमने सोचा कि फिर वहाँ पे कौन रखेगा उसको, मम्मी के पास ही छोड़ आई थी मैं। तो बस यहीं तक की थी मेरी वीडियो। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर SUBSCRIBE की।